हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करने वाले हैं trident के बारे में। फ्राइडे मार्केट में काफ़ी उठापटक देखने को मिली और मार्केट काफ़ी वोलेटाइल था। trident में जो तेज़ी एक्सपेक्ट कर रहे हैं शेयर होल्डर्स, वो काफ़ी दिनों से आ नहीं रही है। काफ़ी लोग चिंता में हैं, उन्हें डर है कि यहाँ से trident में गिरावट ना चालू हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आई है अंतर्राष्ट्रीय बाजार से। ये बहुत ही जल्द रॉकेट की तरह आसमान में उड़ने वाला है और दो लेटेस्ट अपडेट निकल कर आए हैं। क्या निकल कर आए हैं वो हम एक एक कर कर डिस्कस करेंगे। हम डेटा पर भी डिस्कस करेंगे और चार्ट पर भी एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, ये तेज़ी कहाँ तक आ सकती है और शेयर होल्डर्स को क्या करना चाहिए, और एनालिस्ट से भी एक रिपोर्ट निकल कर आई है फ्रेंड्स, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं तो एंड तक बने रहिए। इससे पहले जल्दी से एक रिमाइंडर दे देता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं एनएसई और बीएसई पर। यहाँ आप देख सकते हैं ये ओपन हुआ था फिफ्टी थ्री रुपीज़ सिक्सटी पैसे, ये हाई लगाया फिफ्टी फोर रुपीज़ सेवेंटी पैसे और लो लगाया फिफ्टी टू रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे। जैसे कि हमने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, 52 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है trident, जबकि मार्केट में काफ़ी गिरावट थी और हल्की सी गिरावट trident में भी देखने को मिली, लेकिन इसने अपने सपोर्ट के ऊपर ही क्लोजिंग दी है। तो ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है। यहाँ देख सकते हैं आप, क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore fifty six lakhs ten thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है sixty four lakhs sixteen thousand की। परसेंटेज में देखें तो forty one point one zero percent की डिलीवरी उठाई गई है। चलिए बीएसई पर भी देख लेते हैं। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है thirty seven lakhs ten thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है twenty two lakhs thirty one thousand की। परसेंटेज में देखें तो sixty point one five percent की डिलीवरी उठाई गई है। इस समय trident में वो वॉल्यूम नहीं बन पा रहा है जो पहले बन रहा था, जिसकी वजह से आपको तेज़ी नहीं देखने को मिल रही है। लेकिन जो latest news निकल कर आई है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के रिलेटेड, उससे आपको भी पता चल जाएगा कि इसमें पोजीशन बनाकर रहने में ही समझदारी है। trident ऑलरेडी फाइनेंशियली स्ट्रांग बनता जा रहा है डे बाय डे और इसका मैनेजमेंट हर दूसरे दिन कुछ ना कुछ बिजनेस एक्सपेंशन के लिए लगा हुआ है। चलिए अब हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। यहाँ वन मंथ का एवरेज है थ्री करोड़, वन वीक का एवरेज टू करोड़, थर्सडे इसमें दो करोड़ का वॉल्यूम था और फ्राइडे इसमें दो करोड़ का वॉल्यूम था। चलिए अब हम न्यूज़ देख लेते हैं एक एक कर कर क्या निकल कर आई है। सबसे पहले तो मैं रिमाइंडर देना चाहता हूँ, trident ने अपना ट्रेडिंग विंडो बंद कर दिया है अपने स्टाफ के लिए, उनके मैनेजमेंट के लिए। SEBI के रूल के अनुसार रिजल्ट से पहले कंपनीज को अपना ट्रेडिंग विंडो बंद कर देना होता है ताकि किसी तरह का मैनिपुलेशन यानी कि कोई घोटाला ना हो।
सभी के रूल के अनुसार इन्होंने अपना इंटरनल ट्रेडिंग विंडो बंद कर दिया है अपने स्टाफ मेंबर्स के लिए और मैनेजमेंट के लिए। और जल्द ही ये अपना रिज़ल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं। इस बारे में कुछ भी न्यूज़ निकल कर आती है तो हम अपने चैनल पर पोस्ट करेंगे फ्रेंड्स। चलिए अब हम चार्ट पर भी देख लेते हैं कैंडल स्टिक पैटर्न क्या दर्शा रहा है और टेक्निकल इंडिकेटर्स क्या बता रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, लगातार ये एक चैनल में चल रहा है। कई दिन से फिफ्टी थ्री रुपीज़ और 55 के बीच में ही काफ़ी दिन से एक चैनल बनाकर चल रहा है फ्रेंड्स। अगर ये फिफ्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर जाता है तो ये अपना 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है। अगर हम एमएसीडी देखें तो एमएसीडी अभी न्यूट्रल इंडिकेट कर रहा है, आरएसआई भी अभी न्यूट्रल इंडिकेट कर रहा है। विलियम परसेंटेज ना तो ओवरबॉट की जोन में है ना तो ओवरसोल्ड के। इस समय सभी टेक्निकल इंडिकेटर्स न्यूट्रल इंडिकेट कर रहे हैं फ्रेंड्स। लेकिन आपको तो पता ही है पिछले दो क्वार्टर्स में एक बड़ा प्रॉफिट पोस्ट किया है trident ने, और मैं ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको तब से सजेस्ट कर रहा हूँ जब ये ट्वेंटी रुपीज़ पर था, और अभी देख लो ये सिक्सटी रुपीज़ का भी हाई बना चुका है। और कई एनालिस्ट का मानना है इसमें एक हाई पोटेंशियल है, ये हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर भी जाता हुआ दिख सकता है। चलिए अब हम वो न्यूज़ देख लेते हैं जिसके चलते एक बड़ी तेज़ी आ सकती है टेक्सटाइल स्टॉक्स में। यहाँ आप देख सकते हैं textile sector seeing a structural turn around. Textile sector में एक बड़ा टर्न अराउंड आ सकता है, किस लिए वो भी हम आगे देख लेते हैं। मार्केट में गिरावट थी लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर के स्टॉक्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे क्योंकि कॉटन के एक्सपोर्ट में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। और यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एनालिस्ट काफ़ी बुलिश है इस पर्टिकुलर सेक्टर को लेकर और उन्हें लगता है कि ये तेज़ी और कंटिन्यू रह सकती है। यहाँ सेकेंड पैरा में आप देख सकते हैं कुछ टेक्सटाइल के स्टॉक्स जो ज़बरदस्त रैली दिखाए थे, लेकिन trident में उतनी तेज़ी देखने को नहीं मिली। उसके पीछे एक स्ट्रॉन्ग रीज़न है, trident एएसएम लिस्ट में अभी भी चल रहा है, जिससे एक फियर पैदा हो चुका है शेयर होल्डर्स में, और तब से इसमें ट्रेडिंग भी स्लो डाउन हो चुकी है। अगर हम आगे देखें तो कोविड के चलते और डिमांड इंक्रीज हुआ है टेक्सटाइल का और अपैरल्स का, क्योंकि आपको तो पता ही है यूएस और चाइना का ट्रेड वॉर चल रहा है और इन्होंने एडिशनल ड्यूटीज़ यानी कि टैक्सेस में भी बढ़ोतरी कर दी है। अगर चाइना से माल एक्सपोर्ट नहीं होगा तो यूएस का सेकंड बेस्ट ऑप्शन रहेगा इंडिया। इस समय काफ़ी टेक्सटाइल और अपैरल्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं इंडिया के द्वारा। चाइना का द्वार बंद होना यानी कि इंडिया के लिए एक एक्सपोर्ट का द्वार ओपन हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर एक्सपोर्ट बढ़ेगा टेक्सटाइल और अपैरल्स का, और एक्सपोर्ट होने पर कंपनी का प्रॉफिट भी इंक्रीज होगा। यहाँ आप देख सकते हैं सेकेंड पैरा में US signed into law legislation that bans import from China Xinjiang region. China की एक प्लेस है, वहाँ से एक्सपोर्ट बिल्कुल ही बंद कर दिया गया है यूएस के द्वारा। तो ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के लिए। इससे हमारा एक्सपोर्ट का बिजनेस ग्रो होगा और यूएस इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा माल खरीदने के लिए भी तैयार है। और एक पॉइंट हाईलाइट करना चाहूँगा, जिनजियांग जो कि एक स्टेट है चाइना का, उसमें 20% सारे विश्व का 20% कॉटन एक्सपोर्ट होता था और इस पर्टिकुलर स्टेट से यूएस ने माल लेना बंद कर दिया है।
एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इंडिया के लिए। चलिए हम आगे देख लेते हैं। Moreover the government stand on free trade agreement is a welcome policy change for the textile and apparels. तो यहाँ पे गवर्नमेंट का भी सपोर्ट मिल रहा है टेक्सटाइल इंडस्ट्री को। इन्होंने फ्री ट्रेड पॉलिसी के अनुसार ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिया है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को। अगर हम आगे देखें तो पिछले तीन महीने में ये कंपनीज अपने शेयर होल्डर्स को बहुत अच्छा रिटर्न दे चुके हैं। पहला है के पी आर मिल जो कि 61.04 परसेंट का रिटर्न दे चुका है, और सेकंड है गोकलदास एक्सपोर्ट जो कि 59.52 परसेंट का रिटर्न दे चुका है, और तीसरे पोजीशन पर है trident और इसने अपने शेयर होल्डर्स को 55.67 परसेंट का रिटर्न दिया है। चलिए अब हम नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं क्या निकल कर आई है। यहाँ आप देख सकते हैं exciting opportunity in textile electric vehicle space says S Krishna Kumar. Krishna Kumar एक एनालिस्ट है, उन्होंने कहा है कि टेक्सटाइल और इलेक्ट्रिक स्पेस यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में काफ़ी स्कोप है, इस समय निवेश करना समझदारी होगी। यहाँ आप देख सकते हैं textile, sugar, ethanol, chemicals, capital goods and electric vehicles, इन सब का डिमांड इंक्रीज होने वाला है, जिसके चलते आप इन स्टॉक्स में बने रह सकते हैं फ्रेंड्स। और लगातार trident अपने शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट देता हुआ आ रहा है और कई एनालिस्ट ने तो कहा है कि ये आने वाले तीन से पाँच साल में 200 के पार भी जाता हुआ दिख सकता है। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं और आप प्रॉफिट में हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले।